नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे साथ Unlearningpathshala के Youtube चैनल पर। तो मेरा नाम है रवि और मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ फ्रैक्शन का एक टॉपिक जहाँ से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बनते हैं। चाहे आप किसी भी, अगर आप मैथ से जुड़े हुए हो कहीं पर भी, चाहे स्कूल में, चाहे किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए या गवर्नमेंट जॉब की तैयारी के लिए, तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके लिए बनते हैं कि सबसे बड़ी फ्रैक्शन फाइंड करो, सबसे छोटी फ्रैक्शन फाइंड करो, बढ़ते क्रम में अरेंज करो, घटते क्रम में अरेंज करो, इस तरह के क्वेश्चंस आपके बनते हैं। तो ये टॉपिक जो है आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको तीन तरीके बताऊंगा। पहला तरीका लग रहा है ठीक है, सबसे आसान हो जाएगा। अगर नहीं लग रहा तो दूसरे और तीसरे में से कोई एक तरीका लगाना है अपने हिसाब से, जो आपको ज़्यादा ईजी लगे उस टाइम पे। किसी में दूसरा तरीका ईजी होगा, किसी में तीसरा तरीका ईजी होगा। सारी चीज़ें यहाँ पर सीखेंगे बहुत अच्छे से, वीडियो को लास्ट तक देखना। एक चीज़ ऐसी बताऊंगा जो किसी और चैनल पर नहीं मिलेगी आपको। ठीक है, चलो देखते हैं। अब देखो, हमारी तीन तरह की फ्रैक्शन होती है, पहले तो ये समझो आप, ठीक है। एक होती है हमारे पास प्रॉपर फ्रैक्शन। प्रॉपर फ्रैक्शन वो fractions होती हैं जिसका न्यूमरेटर आपका डिनोमिनेटर से छोटा होता है। न्यूमरेटर जो ऊपर आता है और जो डिनोमिनेटर जो नीचे आता है, ठीक है। न्यूमरेटर अगर छोटा है, जैसे पांच सात से छोटा है, तो ये प्रॉपर फ्रैक्शन है। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में न्यूमरेटर बड़ा हो जाता है डिनोमिनेटर से, ठीक है। और तीसरी आती है मिक्स्ड फ्रैक्शन, जो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन से ही निकल कर आती है। अगर मैं इसको डिवाइड कर दूं, देखो नाइन को और सिक्स को अगर मैं डिवाइड करता हूं, एक पे गया सिक्स, ये डिनोमिनेटर बचा थ्री, तो इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ सिक्स थ्री बाय सॉरी यहाँ पे वन और ये सिक्स, ठीक है। थ्री ऊपर चला जाएगा, वन यहाँ पे, सिक्स वन जा six plus three nine by six, तो यही चीज आ जाएगी हमारी। तो ये हमारी मिक्स्ड फ्रैक्शन इससे ही आ गई, इससे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन से। अब हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन का जो निकालेंगे ना, अगर इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में हमको पूछा है लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट, उसमें हम पहले मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करेंगे, उसके बाद देखेंगे। ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, तो वीडियो से लास्ट तक जुड़े रहना है। उससे पहले ये सीख लेते हैं प्रॉपर फ्रैक्शन का हम कैसे पता करेंगे कौन सी फ्रैक्शन बड़ी है, क्योंकि लास्ट में इसको भी फाइनली हम इसमें ही ले आएंगे जब हम कंपेयर कर रहे होंगे बड़ा कौन सा छोटा कौन सा है, ठीक है। तो वीडियो बहुत मजेदार होने वाली है, वीडियो के साथ जुड़े रहना। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखो ये सारी की सारी कौन सी प्रॉपर फ्रैक्शन है, क्योंकि इनका न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर से। आपको क्या करना है, सबसे पहली चीज देखनी है इन सबका डिफरेंस देखो, डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर का डिफरेंस कितना है। यहाँ पर टू है, यहाँ पर भी टू है, यहाँ पर भी टू है, यहाँ पर भी टू है। तो सबसे पहली चीज आपको डिफरेंस चेक करना है। डिफरेंस अगर सबका बराबर आया तो आप देखो न्यूमरेटर सबसे बड़ा किसका है, वही आपकी सबसे बड़ी फ्रैक्शन हो जाएगी। सबसे बड़ा सबका जो डिफरेंस है वो सेम है। अब न्यूमरेटर को देखो, सबसे बड़ा न्यूमरेटर थर्टीन है, तो ये सबसे बड़ी फ्रैक्शन हो गई आपकी डी, ठीक है, डी। उसके बाद इलेवन, उसके बाद इलेवन मतलब बी।
उसके बाद सेवन मतलब सी, और उसके बाद ई। तो ये हमारा घटते क्रम में मैंने लिख दिया, सबसे बड़ी फ्रैक्शन, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये। कुछ नहीं करना, अगर सबका डिफरेंस सेम है, डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर को घटाएंगे तो, तो जो सबसे बड़ा न्यूमरेटर है वो सबसे बड़ी फ्रैक्शन है, जो सबसे छोटा न्यूमरेटर है वो सबसे छोटी फ्रैक्शन है। सिंपल सा है, ठीक है। एक और सवाल करते हैं, देखो कितना है डिफरेंस फोर, कितना है डिफरेंस फोर, कितना है डिफरेंस फोर, कितना है डिफरेंस फोर, ठीक है। सबका डिफरेंस बराबर आ रहा है और जो सबसे बड़ा न्यूमरेटर वही सबसे बड़ी फ्रैक्शन। सबसे बड़ा न्यूमरेटर कौन सा है, ये डी, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये। सबसे छोटी फ्रैक्शन कौन सी है, twenty one upon twenty five. ये हुआ एक तरीका करने का। अब सवाल आता है कि सर ये हर क्वेश्चन के अंदर हमारा डिफरेंस सेम तो नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा बच्चों। तब क्या करना है, ध्यान से देखना। अब देखो इसका डिफरेंस कितना आ रहा है, यहाँ से यहाँ पे लोगे तो आप फाइव में से टू गया थ्री, नाइन में सेवन गया टू, सेवन में से थ्री गया फोर, अब में डिफरेंस अलग है। तो इस तरह के क्वेश्चन में आपको क्या करना है, सबसे पहले बेसिक पे चलते हैं। आपको मैं अगर दो, यहाँ पर मैं कोई दो फ्रैक्शन लिखता हूँ आपके लिए, फोर अपॉन सिक्स और मैंने लिखा है यहाँ पे सेवन अपॉन फाइव। तो इनको अगर प्लस करने को बोलते हैं, हमने बचपन में सीखा है, हम कैसे करते हैं, इनका डिनोमिनेटर सेम करते हैं। पहले डिनोमिनेटर सेम करने के लिए क्या करते हैं, हम दोनों का एलसीएम लेते हैं। मतलब अगर दो होती हैं तो हम इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं और नीचे इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं थर्टी। अब इसको अलग अलग आप लिख दो अगर इस तरह से, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो बड़ी कौन सी हो गई ये, तो वही चीज़ है, मतलब बड़ा कौन सा हो गया सेवन बाय फाइव। तो इस चीज़ को हम ऐसे भी पता कर सकते हैं कि अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं बस, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो हमें यहीं से पता चल गया कि ये वाला नंबर सेवन बाय फाइव जो है फ्रैक्शन बड़ी होगी। डिनोमिनेटर ही मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें पता है फाइनली वो इक्वल ही होता है। ये एक तरीका होता है क्रॉस मल्टीप्लाई का, अगर दो ही दो ही fractions है, अगर तीन fractions होती है ना तीन, तो उसमें हम इन तीनों का एलसीएम लेकर के डिनोमिनेटर सेम करते हैं, ठीक है। ये आपने बेसिक पढ़े होंगे, तो आपको कुछ नहीं करना, सिंपल सी बात है, आपने दो फ्रैक्शन उठाने हैं कोई से भी, जैसे कि मैंने इन दोनों को उठाया और क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, इसको इससे, इसको इससे, नाइन टू जा एटीन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, जो सा बड़ा आ गया वही आपकी फ्रैक्शन बड़ी होगी, तो ये फ्रैक्शन बड़ी होगी, ठीक है। अगर हमें सबसे बड़ी फ्रैक्शन पूछी है तो हम छोटे वाले को भूल जाएंगे, अब बड़ी वाली के साथ इसको कंपेयर करेंगे कि इन दोनों में से कौन सी बड़ी है, ठीक है। तो इन दोनों में से पता करने के लिए इसको इससे मल्टीप्लाई करो, इसको भूल जाओ, हमें पता चल गया इन दोनों में से ये जो है बड़ी है, इसको इससे मल्टीप्लाई करो 49, इसको इससे करो 27, तो कौन सी बड़ी होगी ये, तो हमारी सबसे बड़ी फ्रैक्शन हो जाएगी ये वाली, ठीक है। अगर सबसे छोटी पूछी है तो सबसे बड़ी के बाद इसको इसके साथ भी कंपेयर करना पड़ेगा, सेवन टू जा फोर्टीन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, मतलब कि ये वाली इसके बाद आ जाएगी थ्री बाय सेवन, फिफ्टीन बड़ा है फोर्टीन से, और सबसे छोटी हो जाएगी टू बाय फाइव।
ये एक तरीका हो गया, समझ आया कैसे करा मैंने यहाँ पर इस तरह। ये दूसरा मेथड है। क्रॉस मल्टीप्लाई हमेशा याद रखना कि अगर एग्जाम में कोई तरीका नहीं भी कर पा रहे हो, सब कुछ भूल गए हो, तो क्रॉस मल्टीप्लाई से चेक करना सबसे इजी तरीका है। इसको तो माइंड में बिठा लो कि क्वेश्चन ना छूटे आपका, अगर आप कुछ चीज भूलते भी हो। क्रॉस मल्टीप्लाई करो, इसको इससे, इसको इससे, जो सा बड़ा आया वही फ्रैक्शन बड़ी है, फिर उसको अगले के साथ कंपेयर कर लो, और ज्यादा दिए हुए हैं उसको तो अगले के साथ कर लो, ठीक है। ये एक तरीका हो गया। अब बात आती है, चलो दूसरा तरीका भी इसी के अंदर देखते हैं, ठीक है। दूसरे तरीके में क्या करना है, हमें देखना है कि डिफरेंस कितना है, यहाँ पर तीन, यहाँ पे कितना है दो और यहाँ पे कितना है चार। हमने सबसे पहला मेथड पढ़ा कि हमने डिफरेंस को देखा था वहां पे, अगर डिफरेंस सबका बराबर था तो हमारा जो न्यूमरेटर सबसे बड़ा था वो सबसे बड़ी फ्रैक्शन थी, जो उसके बाद न्यूमरेटर था वो उससे छोटी फ्रैक्शन थी, और जो सबसे छोटा न्यूमरेटर था वो सबसे छोटी फ्रैक्शन थी। तो अगर मैं इन सब का डिफरेंस बराबर कर लूं किसी तरह से, तो हम वही वाला मेथड लगा सकते हैं, लगा सकते हैं ना। अगर मैं इन सब का जो है डिफरेंस बराबर कर लूं, उसके लिए क्या करेंगे हम, डिफरेंस बराबर करने के लिए थ्री टू और फोर का आप एलसीएम लो, ठीक है। थ्री टू और फोर का एलसीएम क्या आएगा आपके पास, ट्वेल्व आएगा, ट्वेल्व। ध्यान से सुनना क्या बोल रहा हूँ, फोर टू और थ्री का एलसीएम लो। अब क्या करो, थ्री के टेबल में देखो कितने पे आ रहा है, ट्वेल्व। देखो हम क्या कर रहे हैं, बेसिकली सबका जो डिफरेंस है ना उसको इक्वल कर रहे हैं, बराबर कर रहे हैं कि अगर हम डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर को घटाएं तो हमारा जो डिफरेंस आए तीनों के केस में बराबर है। तो आप क्या करो, जो पहले डिफरेंस था उसको इससे डिवाइड करो, इसको उससे डिवाइड करो, चार आया, फोर को इसको मल्टीप्लाई कर दो ऊपर, देखो अब ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दोगे अगर फोर से आप, क्या आ गया आपके पास एट अपॉइंट ट्वेंटी। अब देखो इनका डिफरेंस कितना आ गया, बारह आ गया ना। तो हमें ये बारह ही डिफरेंस बनाना है सबका। तो आपको कुछ नहीं करना, जो पहले डिफरेंस था उससे डिवाइड कर दो, जो नंबर आया उसको मल्टीप्लाई कर दो ऊपर नीचे, आपको सबका डिफरेंस बारह ही आएगा, ठीक है। अब हमें पता चल रहा है इससे डिफरेंस बारह आ रहा है, तो हमें डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है। हमें काम किसका है, न्यूमरेटर का। जो न्यूमरेटर सबसे बड़ा वही सबसे बड़ी फ्रैक्शन, तो सीधा उसको इतना नहीं करना आपको, उसको सीधा मल्टीप्लाई करो न्यूमरेटर से और लिख दो, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, सीधा देखो थ्री के टेबल में ट्वेल्व कितने पे आया, फोर पे, फोर को टू से मल्टीप्लाई कर दो एट, टू के टेबल में ट्वेल्व कितने पे आया, सिक्स पे, सिक्स को ऊपर मल्टीप्लाई कर दो फोर्टी टू, फोर के टेबल में ट्वेल्व कितने पे आया, थ्री पर, थ्री को मल्टीप्लाई कर दो नाइन से। अब ये उस केस में है जब सबके डिनोमिनेटर, जो सबका जो डिफरेंस है डिनोमिनेटर में से न्यूमरेटर का, वो बारह का बराबर है, ठीक है। तो बस हमें अब क्या करना है, मल्टीप्लाई, इनको देख लो सबसे बड़ा कौन सा, ये सेवन बाय नाइन जो है आपका सबसे बड़ा हो गया, उसके बाद आ गया आपका थ्री बाय सेवन और उसके बाद आपके आ गया two by five. I hope बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे तीनों मेथड, ठीक है, समझ आया ना क्या कर रहा है इसके अंदर। पूरा लिखने की जरूरत नहीं, आप पूरा लिखोगे तो आप लिखोगे कि ये इसको इसको मल्टीप्लाई करा, फिर इसको मल्टीप्लाई किया, देखा हमने दोनों का डिफरेंस बारह आ रहा है, फिर इसमें करेंगे, ऐसे नहीं करना है। हमें पता है कि हमने डिफरेंस उनका सेम कर लिया है एलसीएम लेकर, तो सिर्फ उसको ऊपर मल्टीप्लाई करो और देखो सबसे बड़ा कौन सा है।
न्यूमरेटर वही सबसे बड़ी फ्रैक्शन हो जाएगी आपकी, ठीक है। चलो ये हो गया यहाँ तक का। अगली एक, अभी तक मैंने क्या बताया, सबसे पहले देखना है डिफरेंस उनका बराबर है या नहीं। अगर डिफरेंस बराबर है तो सीधा वहां पे दो मिनट दो सेकंड में क्वेश्चन हो जाएगा। सबसे बड़ा जो न्यूमरेटर होगा सबसे बड़ी फ्रैक्शन, जो सबसे छोटा न्यूमरेटर होगा सबसे छोटी फ्रैक्शन। उसके बाद आता है हमारा क्रॉस मल्टीप्लीकेशन का मेथड। उसको हमेशा पहले देखना कि अगर छोटे नंबर से, ठीक है, अगर डिनोमिनेटर न्यूमरेटर के छोटे छोटे नंबर से जिनको आप इजीली मल्टीप्लाई कर पा रहे हो तो उस मेथड को लगाना। और अगर बहुत बड़े बड़े नंबर है, जैसे यहाँ पे देखो 35 फाइव इंटू थर्टीन बहुत बड़ा नंबर है, 17 इंटू ट्वेंटी थ्री बहुत बड़ा नंबर है, उस केस में क्या करना, आप डिफरेंस लेना सबके, और अगर अलग अलग डिफरेंस है तो उनको एलसीएम लेके बराबर कर लेना। तीन तरीके हैं, हर तरह का क्वेश्चन जो है आप बना लोगे। चलो इसके अंदर देखते हैं। अगर मैं इसके अंदर क्रॉस मल्टीप्लाई से जाऊं, देखो इतनी बड़ी बड़ी मल्टीप्लीकेशन है, ठीक है, थर्टी फाइव को थर्टीन आप मल्टीप्लाई आपको अलग से करना पड़ेगा। तो इससे बेटर है कि आप ये वाला मेथड ना लगा के क्रॉस मल्टीप्लाई वाला, आप डिफरेंस सबके बराबर कर लो, क्योंकि डिफरेंस देखो छोटे हो जाएंगे, दो छः चार और ये बारह, ठीक है। अब इन चारों का एलसीएम लो, बारह चार छः दो का एलसीएम आ गया आपके पास ट्वेल्व, ठीक है। अब देखो टू के टेबल में ट्वेल्व कितने पे आया, सिक्स पे, सिक्स को ऊपर मल्टीप्लाई कर दो इलेवन से सिक्सटी सिक्स, सिक्स के टेबल में ट्वेल्व कितने पे आया, टू पर, टू को ऊपर मल्टीप्लाई कर दो सेवन टू जा फोर्टीन, फोर के टेबल में ट्वेल्व आया थ्री पे, थ्री को ऊपर मल्टीप्लाई कर दो सिक्सटी नाइन, ठीक है, नहीं थर्टी नाइन, और ट्वेल्व के टेबल में ट्वेल्व कितने पे आया, वन पे, वन को ऊपर मल्टीप्लाई कर दो ट्वेंटी थ्री। अब बस सिंपल सा देख लो कि सबसे बड़ा न्यूमरेटर जो है वही सबसे बड़ी फ्रैक्शन हो जाएगी, ठीक है। सबसे बड़ा न्यूमरेटर कौन सा, थर्टी नाइन, तो सबसे बड़ी फ्रैक्शन हो गई आपकी थर्टीन बाय सेवनटीन। उसके बाद आ गई आपकी नहीं सबसे बड़ी ये होगी ना, सिक्सटी सिक्स आ रहा है, हाँ सिक्सटी सिक्स आ रहा है, इलेवन बाय थर्टीन। उसके बाद आ गई आपकी थर्टीन बाय सेवनटीन, उसके बाद आ गई आपकी twenty three by thirty five, और सबसे छोटी फ्रैक्शन हो जाएगी आपके पास सेवन बाय थर्टी। ये तरीका है, इस तरह से ही करना है। और फालतू के तरीके जो Youtube पे कई मैंने देखा है चैनलों ने बना रखे हैं वो नहीं करना है। एक ने बता रखा है कि यहाँ से आप इनका डिफरेंस लो, ठीक है, और न्यूमरेटर को ऐसे ही लिख दो, डिफरेंस को नीचे लिख दो और इनको डिवाइड कर करके देख लो। अरे भाई डिवाइड करना होगा तो हम यहीं पे ना करके देख लेंगे, ठीक है। तो इस तरह की जो चीजें हैं ना, जो कोई जिनका कोई लॉजिक नहीं होता, जो सिर्फ हिट एंड ट्रायल मेथड से आ रखी होती हैं, उन पर कभी मैथ्स को अपना मत टिकाना, ठीक है। उनके बेस पे मैथ्स को मत सीखना, हमेशा धोखा दे जाएगी मैथ आपको। मैथ्स को हमेशा कॉन्सेप्ट के बेस पे सीखना, मैथ्स बहुत आसान लगेगी आपको और अच्छे से समझ भी आएगी। मैथ्स में प्रैक्टिस चाहिए होती है, कॉन्सेप्ट समझो प्रैक्टिस करो, कॉन्सेप्ट समझो प्रैक्टिस करो, मैथ्स आपकी ईजी हो जाएगी बहुत। चलो समझ आया। अब देखो इसके अंदर देखते हैं, इसके अंदर लगाते हैं।
डिफरेंस चार, डिफरेंस चार, डिफरेंस चार और डिफरेंस चार। ये आपकी प्रैक्टिस के लिए दिया मैंने। सबसे बड़ा कौन सा है? फिफ्टी थ्री, सबसे बड़ी फ्रैक्शन, फिर ये, फिर ये, फिर ये, इस तरह से कर लोगे। चलो अब देखते हैं। देखो ये एक सवाल है, हमें इसके बीच में एक ऐसा नंबर सेट करना है इनमें से, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन में आप एक एक आपको रख रख के देखना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर तो अगर आप एक को रख के देखोगे, फिर उनका डिफरेंस ले लेके अलग डिफरेंस आ रहा होगा, उनका एलसीएम लेकर के न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई करोगे, फिर पता करोगे कि वो इनके बीच में आया है नहीं। तो इस तरह के क्वेश्चन में आप क्रॉस मल्टीप्लाई का मेथड यूज करना, क्योंकि दो ही यहाँ पे fractions है। आप क्या करो, एक को उठाओ, किसी एक को, ठीक है, किसी को भी उठा लो, ट्वेंटी वन अपॉन थर्टी को उठा लिया मैंने, बीच में रखो, मल्टीप्लाई करो क्रॉस, ठीक है, मतलब इससे बड़ी आनी चाहिए और इससे छोटी आनी चाहिए, तो हमें पता चल जाएगा। ये वन फिफ्टी हो गया और इसको करेंगे एट वन सिक्सटी एट, तो इससे बड़ी आ गई, ठीक है, इससे तो बड़ी आ रही है, इससे चेक कर लो, इससे छोटी आ रही है नहीं आ रही, तो मल्टीप्लाई करो, इसको करेंगे टू वन और ये थ्री, और इसको करेंगे सेवन थ्री या ट्वेंटी वन, देखो ये बड़ी आ गई, हमारी ये बड़ी आनी चाहिए थी, तो इसका मतलब ये आंसर गलत है। इस तरह से आपको जल्दी जल्दी से चेक करना पड़ेगा। यहाँ पर रखते हैं हम ट्वेंटी बाय थर्टी, अब देखो thirty into five one fifty और twenty into eight one sixty, ठीक है, इससे बड़ा आ रहा है, हमारा बड़ा आना चाहिए। चलो इससे चेक कर लेते हैं, टू ट्वेंटी, ग्यारह को बीस से करा और सात को इससे करा तो दो सौ दस, देखो ये बड़ा आ गया, लेकिन हमारा ये बड़ा आना चाहिए था, तो ये भी गलत है, ठीक है, हमें बीच में सेट करना है इसको। अब बीच में लाओ यहाँ पर क्या, nineteen by thirty, nineteen by thirty, exam में पूछा हुआ क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम में, ठीक है। अब देखो thirty into five one fifty और nineteen into eight one ninety eight और ये वन सेवेंटी वन, ठीक है, इससे बड़ा आ रहा है ये, ठीक है, nineteen into eight one seventy one नहीं, यहाँ पे वन फिफ्टी टू आएगा, वन फिफ्टी, ठीक है, बड़ा आ रहा है, ठीक है। अब इसको चेक कर लेते हैं, इससे छोटा है या नहीं, ये हो जाएगा one nine zero one two zero nine, two zero nine, और इसको करेंगे हम सेवन थ्री टू वन जीरो, बड़ा आ गया ना, देखो, और हमें यही चाहिए था, इससे बड़ा ये और ये इससे बड़ा, तो ये नंबर जो है इसके बीच में आ रहा है, यही इसका आंसर हो जाएगा। I hope अच्छे से समझ आ गया होगा जितने भी कॉन्सेप्ट्स आपको बताए हैं यहाँ पर। इसके बाद किसी क्वेश्चन के अंदर दिक्कत नहीं आएगी। अब एक क्वेश्चन और देख लेते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन वाला। देखो प्रॉपर ये क्या आंसर है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, न्यूमरेटर बड़ा है डिनोमिनेटर से। इन क्वेश्चंस के अंदर क्या करना है, आप पहले इनको चेंज, ये किसी ने नहीं बताया हुआ Youtube पे, कितनी भी fractions की वीडियो उठा के देख लेना, ये चीज किसी ने नहीं बताई है, तो इसको ध्यान से देख लो। मिक्स्ड फ्रैक्शन के अंदर इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज कर लो जब भी आपको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन दिया हुआ है, तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करोगे तो इसको डिवाइड कर, कैसे करते हैं, डिवाइड करेंगे, दो पे गया सिक्सटीन, बचा थ्री, थ्री ऊपर चला जाता है और टू यहाँ पर आ जाता है, ठीक है। इसको कैसे करते हैं, एट टू या sixteen plus three nineteen by eight, तो वही चीज आ जाती है, समझ गए। तो इनको सबको चेंज कर लेंगे तो ये हो जाएगा आपके पास टू थ्री बाय एट, ठीक है, यही आया ना। इसको कर लेंगे हम यहाँ पर वन सिक्स बाय सेवन, इसको कर लेंगे हम यहाँ पे two one by six, six two twelve, one thirteen, और इसको कर लेंगे हम फोर थ्री बाय फोर। इस तरह से हमने इसको सबको किस में चेंज कर लिया, मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज कर लिया। अब एक चीज और याद रखना, मिक्स्ड फ्रैक्शन का मतलब क्या होता है। अगर मैं लिख रहा हूँ टू थ्री बाय एट, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं टू प्लस थ्री बाय एट, याद रखना हमेशा, ठीक है। चाहे सॉल्व करके देख लो, इसका एलसीएम लोगे अगर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे sixteen plus one into three three upon में एट इंटू वन एट, कितना आया नाइनटीन बाय एट, वही चीज़ आ गई ना, ठीक है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, जो मिक्स फ्रैक्शन होती है इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। तो याद रखना ये टू प्लस थ्री बाय एट है, ये one plus six by seven है, टू प्लस वन बाय सिक्स है, फोर प्लस थ्री बाय फोर है। अब यहाँ से पता चल गया फोर के अंदर कुछ ऐड हो रहा है, ये सारे नंबर टू के अंदर कुछ ऐड हो रहा है, वन के अंदर, टू के अंदर, तो ये सबसे बड़ा हो जाएगा अपने आप, क्योंकि फोर है ऑलरेडी, यहाँ पे फोर देखो कहीं पहुंच ही नहीं रहा। उसके बाद सबसे छोटा ये हो जाएगा क्योंकि वन के अंदर कुछ फ्रैक्शन ऐड हो रही है। फ्रैक्शन की वैल्यू हमेशा, अगर ये भी ध्यान रखना, प्रॉपर फ्रैक्शन की वैल्यू, प्रॉपर फ्रैक्शन की वैल्यू हमेशा लेस देन वन होती है, ठीक है, क्योंकि न्यूमरेटर छोटा होता है। तो यहाँ पर ये एक से कम ही रहेगी वैल्यू, तो ये सबसे छोटा हो गया क्योंकि ये दो से ज़्यादा है, ये भी दो से ज़्यादा है, और सबसे बड़ा तो ये हो गया लार्जेस्ट, सबसे स्मॉलेस्ट ये हो गया। अगर इनके बीच में पता करना हो हमको, देखो सबसे बड़ा कौन सा हो गया आपके पास नाइनटीन बाय फोर, ठीक है, और सबसे छोटा हो गया नाइनटीन बाय एट। इनके बीच में अगर आपको पता करना हो कि ये वाला होगा ये वाला, इन दोनों में कंफ्यूजन होगी क्योंकि टू में कुछ ऐड कर रहे हैं और यहाँ पे भी टू में कुछ ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पर अब आपको देखना होगा ये वाली फ्रैक्शन बड़ी है या ये वाली फ्रैक्शन बड़ी है, ठीक है, समझ आया ना क्या बोलना चाह रहा हूँ। और ये दोनों के दोनों देखो प्रॉपर फ्रैक्शन है, हमको क्या देखना है थ्री बाय एट बड़ा है या वन बाय सिक्स बड़ा है, क्योंकि आगे तो टू के अंदर ऐड हो रहे हैं, इनमें से जो बड़ा होगा वही नंबर बड़ा हो जाएगा। तो कुछ नहीं करना, सिक्स थ्री या एटीन और ये एट, तो इसका मतलब ये वाला नंबर, ये वाला नंबर जो है आपका बड़ा है। यहाँ पर क्या आ जाएगा सबसे बड़े के बाद थर्टीन बाय सेवन, फिर आ जाएगा आपके पास थर्टीन बाय सिक्स। समझ आया, सबसे बड़ा ये है, फिर ये है, फिर ये है, फिर ये है, नहीं सबसे बड़ा ये है डी, डी, फिर बी, फिर सी, फिर ए, ये आपका हो गया आंसर। ये चीज किसी ने नहीं बता रखी है Youtube के ऊपर, चाहे किसी भी वीडियो को खोल के देख लेना, ठीक है। आई होप अच्छे से वीडियो समझ आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है, कंटेंट अच्छा लगा है, देखो इसके बाद कोई भी फ्रैक्शन का ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो आपसे नहीं होगा, हर क्वेश्चन को आप अच्छे से बना लोगे, ठीक है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि मेरे को मोटिवेशन मिले इस तरह की वीडियो लाने के लिए, और मैं आपको सारी चीज़ें कॉन्सेप्ट के थ्रू बता सकूं, ताकि आपके लिए आपको मैथ ईजी लगे और मैथ्स पढ़ने में मज़ा भी आए, ठीक है। मैथ्स के अंदर जितनी प्रैक्टिस करोगे ना उतना ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। चलो बाकी मिलते हैं आपसे कल इसी तरह की एक शानदार सी वीडियो लेकर। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।